नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Govt Exams Prep channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम 17 नवंबर 2020 के Current Affairs आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, जिनका विभिन्न सरकारी एग्जामों में आपके लिए महत्वपूर्ण योगदान हो सकता है, जो SSC की तरफ से कंडक्ट किए जाते हैं, दिल्ली पुलिस के जैसे कांस्टेबल या एसआई के एग्जाम है, बैंकिंग के एग्जाम हम देखें अलग-अलग बैंकों के द्वारा या IBPS के जो एक संयुक्त एग्जाम होते हैं, अन्य government exams के लिए जो भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम कंडक्ट किए जाते हैं उन सब में आपके लिए ये महत्वपूर्ण है। तो आज के हम अपने Current Affairs को स्टार्ट करते हैं और जैसे हमने Current Affairs को अलग-अलग भाग में डिवाइड कर रखा है, तो पहले हम नेशनल अफेयर देखते हैं। और एक महत्वपूर्ण घटना है, बिहार के सातवीं बार मुख्यमंत्री के रूप में नीतीश कुमार के द्वारा शपथ ली गई है। और उसी के साथ साथ हम देखें तो भारतीय जनता पार्टी के दो विधायक हैं, कटिहार से तारकिशोर प्रसाद और बेतिया से अगर हम बात करें तो रेणु देवी। उन्होंने नीतीश कुमार के साथ कैबिनेट में शपथ ली है और जल्दी उन्हें उप मुख्यमंत्री का पद दिया जा सकता है, ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है। इसी के साथ साथ ध्यान रखें कि नीतीश कुमार जेडीयू यानी जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष भी हैं और वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर एक तरह वो एनडीए में एक एलाई पार्टनर के रूप में काम कर रहे हैं। तो अगर हम देखें तो सरकार बिहार में किसकी बन रही है? एनडीए की, जिसमें भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड जेडीयू दो प्रमुख एक तरह से भागीदार हैं। अन्य स्थानीय पार्टियां भी इसमें साथ में शामिल हैं। नीतीश कुमार की अगर हम बात करें तो सातवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ ले रहे हैं और उन्होंने अपना जो न्यूनतम कार्यकाल है वो सात दिन का पूरा किया था, तीन से दस मार्च के बीच में, अगर हम सन 2000 की बात करें। और इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो उन्होंने 2005 से 2010 के बीच में अपना पूरा जो पांच साल का वो कार्यकाल पूरा किया था। बिहार में पिछले 20 वर्षों में अगर हम 2000 से लेकर 2020 के बीच में देखें तो सातवीं बार वो मुख्यमंत्री के पद पर पहुंच रहे हैं। अगर हम वर्तमान चुनाव की बात करें तो बिहार विधानसभा की दो सौ तिरालीस सीटों में अगर हम प्रमुख पार्टियों की बात करें तो सबसे बड़े दल के रूप में उभरा है आरजेडी, राष्ट्रीय जनता दल, पिछहत्तर सीटों के साथ। दूसरे में भारतीय जनता पार्टी चौहत्तर, जेडीयू की अगर हम बात करें तिरालीस सीटें, कांग्रेस की बात करें उन्नीस सीटें और सीपीआई एमएल लिबरेशन जो पार्टी उसको बारह सीटें प्राप्त हुई हैं। तो आप ध्यान रखें सबसे बड़े दल के रूप में अगर एक किसी सिंगल पार्टी की बात की जाए तो आरजेडी पिछहत्तर सीटों के साथ। जहां तक अलायंस की बात करें तो बीजेपी और जेडीयू प्रमुख रूप से मिलकर एनडीए बनाते हैं तो बहुमत उनको मिला है, जबकि आरजेडी, कांग्रेस और अन्य जो उनके साथी पार्टियां हैं वो मिलकर एक तरह से महागठबंधन का निर्माण करते हैं। तो अगर हम एक तरह से गठबंधन की बात करें तो एनडीए को बहुमत मिलता है और उनकी सरकार नीतीश कुमार के नेतृत्व में बनी है। अगर हम बिहार के बारे में देखें तो बिहार में राज्यपाल के पद पर है फागू चौहान। जहां तक राजधानी पटना की बात करें, मुख्यमंत्री अभी हमने देखा नीतीश कुमार, बाइकैमरल यानी एक तरह से द्विसदनीय यहाँ पर व्यवस्था है। जहां तक हम विधानसभा की बात करें दो सौ सीटें हैं और विधान परिषद की बात करें तो 75 सीटें यहाँ पर हैं। जहाँ तक बिहार की अगर हम भौगोलिक यहाँ पर स्थिति देखें तो इसकी एक तरह से उत्तरी उत्तरी पूर्वी जो सीमा है वो लगती है नेपाल से, यानी बिहार एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित राज्य है। इसी के साथ साथ उत्तर प्रदेश की बात करें या हम यहाँ पर झारखंड की बात करें और पश्चिम बंगाल की बात करें, इन तीन प्रमुख राज्यों की बात करें तो ये एक तरह से पूर्वी, उसी के साथ साथ दक्षिणी और पश्चिमी भाग में एक तरह से स्थित है। अगर हम वित्तीय मामलों में वित्तीय अफेयर्स की कुछ न्यूज़ को देखें, इस न्यूज़ को डिस्कस करने से पहले एक तथ्य आप लोगों को ध्यान होगा, हम इसे आप लोगों को डिस्कस कर चुके हैं कि जो डिजिटल कंटेंट है उसको एक तरह से भारत सरकार ने नियम कानून में बांध दिया है। अभी तक उस पर कोई तरह का नियंत्रण नहीं था। तो डिजिटल जो कंटेंट है, जैसे अगर हम बात करें ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म है, जैसे जितने भी आपके स्ट्रीमिंग वाले अलग अलग जो प्लेटफॉर्म है, चाहे नेटफ्लिक्स की बात करें या अगर हम बात करें अमेजन प्राइम की बात करें, तो ये सब क्या है, ओवर द टॉप एक तरह से कंटेंट उपलब्ध कराते हैं। तो इनको एक तरह से सरकारी नियम कानून में बांध दिया गया है। तो उसी कड़ी में आप देखें, भारत सरकार की तरफ से कहा गया है कि जो भी अपलोडिंग या स्ट्रीमिंग प्रोवाइड करने वाले डिजिटल कंटेंट के रूप में, यानी किसी भी तरह के न्यूज या Current Affairs को प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसमें अगर कोई विदेशी निवेश है, एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, अगर कोई विदेशी निवेश है तो उसकी सीमा भारत सरकार ने निश्चित रखी है 26%। यानी किसी ऐसी कंपनी में जो करंट अफेयर या समाचारों को डिजिटल माध्यम से प्रकाशित करता है और उसमें अगर विदेशी निवेश 26% से ज्यादा है तो उसको घटाकर 15 अक्टूबर 2021 तक 26% पर लाना पड़ेगा। और इसी के साथ साथ भारत सरकार ने यह भी कहा है कि जो भी विदेशी निवेश किया गया है उसकी जानकारी जल्द से जल्द, यानी आने वाले जो एक महीने हैं उसके अंतर्गत भारत सरकार को देना आवश्यक है। यानी मान लीजिए किसी भी कंपनी में 20% का एफडीआई निवेश है तो यह सूचना भी एक महीने के अंदर सरकार को देनी है। लेकिन अगर 26 से ज्यादा है, जैसे मान लीजिए 30% है, तो उसको घटाकर 26% लाना होगा 15 अक्टूबर 2021 तक। तो जो भी विदेशी प्रत्यक्ष निवेश आ रहा है डिजिटल कंटेंट के पार्ट पर जो भी प्रसारित किया जा रहा है, वो चाहे समाचार किसी भी तरह का या करंट अफेयर के पार्ट से संबंधित हो, उसमें सरकार ने एफडीआई की जो लिमिट है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करने के लिए कहा है। और ये आने वाले समय में जो डिजिटल कंटेंट देती है संस्थाएं, उनके लिए एक तरह से एक खतरे की घंटी है, क्योंकि उन्हें जल्दी से इस पर कार्य करना पड़ेगा, अन्यथा भारत सरकार उनके खिलाफ पेनल्टी लगाकर या उनका जो काम है उसको बंद करने का आदेश भी जारी कर सकती है। नेक्स्ट उस पर हम आते हैं 15वें वित्त आयोग की अगर हम बात करें कि सामान्यतः वित्त आयोग का काम क्या होता है, अनुच्छेद 280 के अंतर्गत राष्ट्रपति के द्वारा हर 5 वर्ष में गठित किया जाता है। और मेन इसका उद्देश्य यह रहता है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो भी टैक्स या कर इकट्ठा किया जाता है उसमें से कितना हिस्सा स्टेट और यूटी में बटेगा, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को दिया जाएगा, इसका निर्णय एक तरह से जो वित्त आयोग है वो देता है। 15वां वित्त आयोग है उसको एक तरह से जो काम है वो थोड़ा बढ़ाया गया, और कारण यह है कि 2019 में अनुच्छेद 370 हटाकर जम्मू कश्मीर का जो विशेष दर्जा समाप्त किया गया और जम्मू कश्मीर राज्य की जगह दो केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। उस स्थिति के कारण भारत सरकार ने वित्त आयोग को एक तरह से कार्य दिया कि आप 2020-21 21 इसके एक वर्ष के लिए सिफारिश दें और उसके बाद 2021-22 से लेकर 2025-26 इनके बीच में जो आपका वर्ष है उसके लिए सिफारिश दें। तो 21-22 से अगर हम 25-26 देखें तो ये पांच साल है और एक साल के लिए अलग से। तो एक साल के लिए जो अनुशंसा या रिकमेंडेशन है उसको वित्त आयोग ऑलरेडी दे चुका है। जहां तक 2021-22 से लेकर 2025-26 की बात करें तो इसके लिए जो सिफारिशें हैं उनकी रिपोर्ट है वित्त आयोग ने प्रधानमंत्री को सौंपी है और उसी के साथ साथ जो वित्त मंत्री है उनको भी रिपोर्ट पहुंचा दी गई है। तो ये रिपोर्ट अब आ चुकी है और जल्दी इसको सार्वजनिक किया जाएगा। इससे हमें पता चलेगा कि 21-22 से लेकर 25-26 के बीच में जो पांच वर्ष पांच वित्तीय वर्ष हैं उसमें कितना टैक्स का हिस्सा राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को जाएगा। आप 2020-21 के लिए ध्यान रखें, वित्त आयोग ने अपनी तरफ से सिफारिश की है कि 41% जो कर है उसको वितरित किया जाए। जहां तक हम 15वें वित्त आयोग की बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह और इसके सदस्य अगर हम देखें तो भारत के वित्त सचिव अजय नारायण झा, उसके अलावा अशोक लाहिरी, अनूप सिंह। अगर हम यहाँ पर अंशकालिक या पार्ट टाइम मेंबर की बात करें रमेश चंद, ये नीति आयोग में स्थायी सदस्य भी हैं, और सेक्रेटरी या सचिव की बात करें तो अरविंद मेहता। तो ये पंद्रहवें वित्त आयोग का एक तरह से ढांचा है। आप अध्यक्ष या जो चेयरमैन है उनको आप ध्यान रखें जरूर, एन के सिंह। अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं में अगर हम देखें तो महत्वपूर्ण रूप से इथियोपिया का जो संघर्ष है वो इस समय चर्चा में है। अगर हम इथियोपिया की बात करें तो ये एक तरह से उत्तरी पूर्वी और पूर्वी हिस्से में अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। अगर आप मैप में यहाँ पर देखें तो ये इसकी लोकेशन है यहाँ पर, और इसका जो उत्तरी भाग है जो टिग्रे क्षेत्र कहलाता है, वहां पर जो पार्टी सत्ता में है Tigray People's Liberation Front TPLF, उन्होंने जो इथोपिया की सरकार है उसके खिलाफ एक तरह से आप कह सकते हैं विद्रोह जैसी स्थिति पैदा कर दी है। तो उसको शांत करने के लिए इथोपिया सरकार और जो टीपीएलएफ है इनके बीच में संघर्ष चल रहा है और इस कारण से बड़ी संख्या में शरणार्थी हैं वो सूडान के जो पड़ोसी देश है वहां पर पहुंच रहे हैं। तो इथोपिया में ध्यान रखें विभिन्न जातीय समूह प्रमुख रूप से हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर देखें ओरोमोस, अम्हारास और टिग्रे, तो ये तीन प्रमुख जातीय समूह हैं, जिसमें ओरोमोस यहां देखें तो लगभग 34 से 35 परसेंट बनाते हैं, अम्हारास लगभग 27 परसेंट और टिग्रे अगर हम देखें तो लगभग 4-5 परसेंट के आसपास है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो अपने अपने जनजातीय क्षेत्रों के विकास या अपने अपने जनजातीय भागों के विकास के लिए ये आपस में संघर्ष में रहे हैं। तो इस संघर्ष को आप इसी स्थिति में एक तरह से देख सकते हैं। तो इथोपिया का टिग्रे क्षेत्र ये वर्तमान में काफी विवादित है, इस नाम को आप ध्यान रखें, इथोपिया के साथ ये संबंध है। इथोपिया की जो मैप पोजीशन है उसको एक तरह से आप ध्यान रखें। जब हम इथोपिया की बात करते हैं तो ये लैंडलॉक एक तरह से है, क्योंकि जमीन का हिस्सा किसके साथ है? एरिट्रिया के साथ है। इधर जिबूती है, तो इसके हम बॉर्डर कंट्रीज जरा देखते हैं तो पहला तो एरिट्रिया है, इसके अलावा जिबूती है, यहाँ अगर हम देखें तो सोमालिया, और दक्षिण की तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पर इसका एक पड़ोसी देश पड़ जाता है कीनिया।
और अगर हम इस पार्ट पर यानी दक्षिण पश्चिम भाग पर आते हैं तो यहाँ पांचवें नंबर पर साउथ सूडान और छठवें पर सूडान। तो एक तरह से छह देश हैं जो सीमा बनाते हैं किसके साथ में, इथोपिया के साथ में। अगले अपने हिस्से में अगर हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख जो पर्सनालिटीज या व्यक्तित्व हैं उनको अगर हम देखें तो यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व को हम डिस्कस कर रहे हैं, आंग सैन सू की। देखिए आंग सान सू की अगर हम बात करें तो इन्हें वर्तमान में म्यांमार में लोकतंत्र की स्थापना के लिए प्रमुख रूप से एक तरह से उत्तरदायी माना जाता है। और म्यांमार में लोकतंत्र की स्थापना के लिए उन्होंने जो संघर्ष किया, अगर आप देखें 1989 से 2010 तक ये अपने घर में ही नजरबंद थी, हाउस अरेस्ट थी, क्योंकि वहां पर जो सैन्य सरकार है उसने एक तरह से लोकतांत्रिक जो सरकार है उसकी स्थापना नहीं होने दी। और आंग सान सू की के अपने इसी प्रयासों के कारण जो उन्होंने म्यांमार में लोकतंत्र की स्थापना के लिए किए, 1991 में उन्हें नोबेल का शांति पुरस्कार भी दिया गया। 2015 के पार्ट पर अगर हम देखें तो जो पहली बार एक प्रमुख रूप से डेमोक्रेटिक या लोकतांत्रिक रूप में चुनाव हुए, उसमें आंग सान सू की की जो पार्टी है National League for Democracy NLD, उसने एक तरह से चुनाव जीता और 2015 के पार्ट पर उनकी पार्टी की सरकार बनी। लेकिन ध्यान रखें वो राष्ट्रपति पद पर नहीं आ पाई, क्योंकि म्यांमार के संविधान में व्यवस्था है कि अगर किसी व्यक्ति के जो बच्चे हैं अगर उनके पास विदेशी नागरिकता है, और ध्यान रखें कि आंग सान सू की के दोनों बच्चों के पास विदेशी नागरिकता भी है, इसी कारण से वो राष्ट्रपति पद पर नहीं आ पाई और अपने एक सहयोगी को उन्होंने राष्ट्रपति पद पर नियुक्त किया और उन्होंने स्टेट काउंसलर ऑफ म्यांमार इसका एक पद लिया। तो आप कह सकते हैं सर्वोच्च शक्ति का जो पद है वो अभी भी आंग सान सू की के पास है। आप ध्यान रखें आंग सान सू की का महत्व इसलिए भी है कि जिन्हें म्यांमार के फादर ऑफ नेशन कहा जाता है, वैसे 1948 में जब ब्रिटेन से म्यांमार को आजादी मिली, जिस आजादी का जो पूरा मूवमेंट है उसे चलाने में सबसे बड़ा नेतृत्व किया था आंग सान ने, जो आंग सान सू की के पिता हैं। लेकिन आजादी के पहले ही 1947 के समय में उनकी हत्या कर दी गई। तो आप एक तरह से देखें तो उन्हें फादर ऑफ नेशन का दर्जा भी म्यांमार में दिया जाता है। उन्हीं की बेटी है आंग सान सू की। तो अभी जो चुनाव हुए उस चुनाव में फिर से उनको एक तरह से एक बड़ा बहुमत मिला है और उन्हीं की पार्टी की सरकार म्यांमार में पुनः बनने वाली है। अगर हम म्यांमार के बारे में देखें तो राजधानी अगर हम देखें तो नेपिता, राष्ट्रपति विनमिंट एनएलडी पार्टी के हैं, स्टेट काउंसलर है आंग सान सू की। और यहां पर अगर हम संसद को देखें तो यहां की जो संसद है वो दो भागों में बटी हुई है। पयथु होलत्वा कहलाती है पहला हिस्सा, जिसमें 440 सदस्य हैं। ध्यान रखें इसमें से 110 सदस्य हैं वो मिलिट्री या सेना के द्वारा सीधे नियुक्त किए जाते हैं, उनके लिए चुनाव नहीं होता है। और दूसरा कहलाता है अम्योता हेलत्वा, जिसमें 224 सदस्य हैं। इसमें अगर हम देखें तो 56 जो सदस्य हैं उनको सेना के द्वारा सीधे नियुक्त किया जाता है, उनका चुनाव नहीं होता है। तो सेना का काफी दबदबा है अभी भी अगर हम देखें तो म्यांमार की पूरा जो प्रशासनिक तंत्र है उसमें।
म्यांमार में अगर हम देखें तो म्यांमार प्रमुख रूप से अगर इसके शहरों को देखें तो रंगून जो इसकी पुरानी राजधानी होता था, उसी के साथ साथ अगर हम देखें नेपी था, या अगर हम बात करें मांडले, तो ये तीन प्रमुख शहर एक तरह से हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम यहाँ रंगून के पार्ट पर एक प्रमुख पैगोडा, ध्यान रखें कि म्यांमार एक प्रमुख बुद्धिस्ट कंट्री है, यानी बौद्ध धर्म यहाँ पर प्रमुख रूप से एक तरह से पालन किया जाता है। तो यहाँ पर एक पैगोडा है और ये गोल्डन एक तरह से कलर में है, इसे गोल्डन पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है और ध्यान रखें इसको स्वेडगन पैगोडा भी कहा जाता है। तो इस पैगोडा के लिए भी म्यांमार को काफी विश्व में पहचान मिली हुई है। तो आप ध्यान रखें कहां पर, रंगून में। बुक्स और अवार्ड की अगर कैटेगरी में हम आते हैं तो यहां पर हम द बुकर प्राइज है जो लिटरेचर या साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। आप ध्यान रखें अगर आज से दो दिन की बात की बात करें यानी 19 नवंबर को तो बुकर प्राइज घोषणा की जाएगी। अभी बुकर पुरस्कारों में जो छह किताबें सेलेक्ट की गई हैं जिसमें से विजेता घोषित किया जाएगा, उन छह किताबों को अलग किया गया है। तो उन छह किताबों के बारे में हम यहां पर थोड़ा डिस्कस करेंगे क्योंकि एक भारतीय लेखिका की जो पुस्तक है वो भी इन छह किताबों में शामिल है, तो उनके भी पुरस्कार जीतने की काफी प्रबल संभावनाएं हैं। जहां तक हम बुकर प्राइज की बात करें 1969 में शुरू किया गया। इसमें अगर इनाम राशि देखें तो पचास हजार ब्रिटिश पाउंड यहां पर दिया जाता है। और जब हम पुरस्कार की बुकर प्राइज की बात करते हैं तो ऐसा कोई भी फिक्शन या उपन्यास इसमें भाग ले सकता है जो मूल रूप से अंग्रेजी में लिखा गया हो और उसके लेखक की राष्ट्रीयता कोई है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक शर्त यह है कि जिस वर्ष पुरस्कार दिया जा रहा है उस वर्ष उसे यूके या आयरलैंड में प्रकाशित एक तरह से होना चाहिए। प्रमुख शर्त किसी भी बुकर प्राइज की जो विजेता पुस्तक है उसके लिए है कि अंग्रेजी में मूल काम होना चाहिए, कोई अनुवाद या ट्रांसलेशन नहीं होना चाहिए। और एक तरह से यूके यानी यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड वहां पर को रजिस्टर्ड संस्थाएं हैं उनके माध्यम से वो प्रकाशित हुआ होना चाहिए जिस वर्ष उसको बुकर पुरस्कार के लिए चुना जा रहा है। तो अगर हम छह पुस्तकों की बात करें जो 2020 के लिए शॉर्ट लिस्टेड है, तो पहला अगर हम देखें अवनी दोषी, उनकी पुस्तक है बर्न्ड शुगर। इसी के साथ साथ ब्रैंडन टेलर की अगर हम बात करें तो रियल लाइफ। अगर हम बात करें माजा मैंजेस्ते की, उनकी पुस्तक का नाम है द शैडो किंग. अगर हम सीसी डेंगरबेंगा की अगर हम बात करें तो उनकी पुस्तक है दिस मॉर्नेबल बॉडी। अगर हम डैना कुक की बात करें उनकी बुक द न्यू वाइल्डरनेस, और डगलस स्टुअर्ट की बात करें तो सुगी वेन. तो ये कुछ पुस्तकें छह हैं जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया है। इसी में से एक को 19 नवंबर जो दो दिन के बाद की तिथि है उसमें घोषित किया जाएगा कि किसे 2020 का मैन बुकर पुरस्कार दिया जाएगा। खेल समाचारों में अगर हम देखें तो गोल्फ के संबंध में एक प्रमुख न्यूज है। विश्व में वर्तमान में गोल्फ में नंबर वन की पोजीशन पर है जस्टिन जॉनसन। इनके द्वारा एट्टी फोर्थ मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट को जीत लिया गया है। इसे यूएस मास्टर्स भी कहा जाता है और ये अमेरिका में जॉर्जिया स्टेट में, जॉर्जिया राज्य में ऑगस्टा जगह है, वहां पर आयोजित किया जाता है। तो चौरासी जो इसका संस्करण है उसको एक तरह से जीत लिया है डस्टिन जॉनसन ने। और ध्यान रखें जो भी मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट अगस्टा में जीतता है उसको ये ग्रीन कलर का एक कोट दिया जाता है। जैक निकलस ने सबसे ज्यादा छह बार जीता है अगर हम मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट की बात करें, टाइगर वुड्स ने पांच बार, और अगर 2020 के विजेता की बात करें तो डस्टिन जॉनसन जो वर्तमान में विश्व के नंबर एक गोल्फ खिलाड़ी भी हैं। 17 नवंबर तिथि की अगर हम बात करें तो दो प्रमुख कारणों से सेलिब्रेट किया जाता है। पहला अगर हम देखें तो इसे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। इसको सेलिब्रेट करने का कारण यह है कि 1939 की अगर हम बात करें तो प्राग विश्वविद्यालय, प्राग उस समय चेकोस्लोवाकिया एक संपूर्ण मिला हुआ देश था, वर्तमान में इसमें आप जानते हैं चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया अलग-अलग हो गया है। तो चेकोस्लोवाकिया जो दूसरे विश्व युद्ध के समय अगर हम देखें तो वहां पर जो प्राग विश्वविद्यालय था वहां पर वैक्लाव सेडलेक और जान ओप्लॉट नाम के दो व्यक्तियों की जो हत्या हुई उसके विरोध में स्टूडेंट प्रदर्शन कर रहे थे। तो उनके खिलाफ नाजियों ने यानी जो जर्मन सेना थी उनका एक तरह से हमला हुआ प्राग विश्वविद्यालय पर। तो इसी दिन को एक तरह से सेलिब्रेट करने के पार्ट पर 17 नवंबर को 1941 से अगर हम देखें तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। और बड़ी संख्या में जो यहां से छात्र पकड़े गए थे उनको नाजी लोगों ने लगभग 9 लोगों की हत्या कर दी छात्रों की, 1200 से ज्यादा लोग जो छात्र थे उनको यातना शिविर जिनको कंसंट्रेशन कैंप्स कहा जाता था वहां पर जाकर भेज दिया गया। नाजियों के द्वारा स्टूडेंट्स पर जो अत्याचार किए उसको विश्व में एक तरह से बताने और छात्रों के अधिकारों के संरक्षण करने के लिए 17 नवंबर को इंटरनेशनल स्टूडेंट डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। जहां तक हम बात करें एक दूसरा, तो 17 नवंबर को नेशनल एपिलेप्सी डे, राष्ट्रीय मिर्गी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर हम मिर्गी के संबंध में देखें तो काफी यहां पर भ्रांतियां हैं और इसको एक तरह से कोई बीमारी न समझकर इसको अन्य प्रकार से, या आप कह सकते हैं इसे ऊपरी कोई प्रभाव या अन्य तरह की जो कारण है वो उत्तरदायी माने जाते हैं और लोग इसके लिए टोना टोटका या जादू इस तरह की जो चीजें हैं उनका उपयोग करते हैं सही करने के लिए, और ये भारत में मिर्गी के प्रसार के लिए काफी उत्तरदायी माना जाता है। अगर इसका सही से चिकित्सीय इलाज किया जाए तो इसमें एक तरह से रोकने में सफलता पाई जा सकती है। तो जागरूकता बढ़ाने के लिए ही 17 नवंबर को नेशनल एपिलेप्सी या राष्ट्रीय मिर्गी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगले हम सेक्शन में देखें तो let's talk about some fact, यानी कुछ अगर हम यहाँ पर तथ्यों या कुछ फैक्ट के बारे में देखें तो आज हम भारत में जितनी भी ऑयल रिफाइनरीज यानी जितनी भी भारत में तेल परिशोधनशालाएं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। ये मैप आपको दिया गया है, आप ध्यान रखें भारत में जब हम ऑयल रिफाइनरीज की बात करते हैं तो संख्या कितनी है, 23। इस 23 ऑयल रिफाइनरीज के पार्ट पर ध्यान रखें, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन सीधे 9 रिफाइनरीज को चलाता है। यहां पर अगर आप देखें पानीपत, मथुरा, बरौनी, डिगबोई, बोंगाईगांव, गुवाहाटी, हल्दिया, पारादीप और कोयाली, तो ये 9 है। इसी के साथ साथ ध्यान रखें कि चेन्नई और साथ साथ नरीमन यानी एक तरह से तमिलनाडु में 2 रिफाइनरी हैं जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की अपनी खुद की एक सहायक कंपनी है जिसे हम बोलते हैं चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो ये इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की सहायक कंपनी है, उसके अधीन ये दो रिफाइनरी काम करती हैं, चेन्नई और नरीमन में। तो इनको आपको ध्यान रखना, ये भी इंडियन ऑयल के पार्ट पर आती हैं। तो सीधे नौ हैं और दो सहायक कंपनियों के माध्यम से, तो टोटल इंडियन ऑयल के पास कितनी हो गई है, ग्यारह। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो ऑयल रिफाइनरीज के पार्ट पर हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, उसके द्वारा महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश से मुंबई और विशाखापट्टनम में संचालित किया जाता है। भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के द्वारा किया जाता है। इसी के साथ साथ नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड है या ओएनजीसी के द्वारा संचालित होती हैं। जहां तक हम प्राइवेट में बात करें, रिलायंस के पास दो रिफाइनरीज हैं और दोनों ही भारत में अगर हम देखें तो सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरीज में एक है। और जो जामनगर के स्पेशल इकोनॉमिक जोन में है, जो रिलायंस की रिफाइनरी है जामनगर एसईजेड में, इसकी क्षमता अगर हम देखें तो पैंतीस दशमलव तीन million metric ton per annum, यानी एक साल में पैंतीस दशमलव दो मिलियन मीट्रिक टन यहां पर तेल की सफाई की जाती है। तो ये भारत ही नहीं विश्व का सबसे बड़ा तेल परिशोधनशाला ऑयल रिफाइनरी है। तो ध्यान रखें गुजरात में रिलायंस की जामनगर रिफाइनरी। इसी के साथ साथ आपको ध्यान रखना है दो रिफाइनरी ऐसी हैं जिसमें भारतीय कंपनियों ने विदेशी कंपनियों के साथ एक सहभागिता या कोऑपरेशन करके उसको स्थापित किया है। तो इसमें अगर हम देखें, पहला अगर हम देखें तो यहां पर बीपीसीएल का नाम आता है, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। उन्होंने ओमान की कंपनी के साथ मिलकर मध्य प्रदेश के बीना में रिफाइनरी स्थापित की है। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो एक दूसरा यहां पर जो आता है नाम है वो है भटिंडा की रिफाइनरी और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड एचपीसीएल, इन्होंने मित्तल एनर्जी, मित्तल एनर्जी के साथ में कोलैबोरेशन करके पंजाब के भटिंडा में एक तरह से रिफाइनरी स्थापित की है। तो ध्यान रखें बारहवें नंबर पर और साथ साथ पंद्रहवें नंबर पर ये दोनों रिफाइनरी भारत में एक तरह से एक संयुक्त उपक्रम है, भटिंडा और साथ साथ आप ध्यान रखें बीना। बीना वाले में बीपीसीएल ओमान के कंपनी के साथ में है और भटिंडा वाले में जो एचपीसीएल है वो मित्तल एनर्जी के साथ मिलकर कार्य कर रहा है। तो ये एक तरह से जो एक प्रमुख दो यहां पर जो कंपनियां हैं जो विदेशी सहभागिता से चल रही हैं उनको आप ध्यान रखें। टोटल संख्या रिफाइनरी की कितनी है, तेईस। जहां तक भारत में पहली ऑयल रिफाइनरी की बात करें तो ये असम में कहां पर है, डिगबोई। तो उन्नीस सौ एक में स्थापित की गई डिगबोई केवल भारत ही नहीं एशिया की सबसे पुरानी ऑयल रिफाइनरी है। कहां पर, असम में डिगबोई उन्नीस सौ एक। अगर हम सबसे नवीनतम या सबसे नई स्थापित ऑयल रिफाइनरी की बात करें तो दो हज़ार सोलह के पार्ट पर उड़ीसा में अगर हम देखें तो पारादीप ऑयल रिफाइनरी जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की है, ये भारत में सबसे नई बनी ऑयल रिफाइनरी है। कहां पर, उड़ीसा के पारादीप में। आज हमने जो डिस्कशन किया उसके आधार पर हमारे जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है उनको आप देखें। In 2020 Bihar election which party emerge as single largest party. दो हज़ार बीस के बिहार चुनाव में कौन सी पार्टी अकेले सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है?
BJP, JDU, INC, Indian National Congress या RJD. In digital news and current affair section FDI limited, digital समाचार और Current Affairs सेक्शन में एफडीआई की सीमा है चौहत्तर परसेंट, छब्बीस परसेंट, इक्यावन परसेंट, हंड्रेड परसेंट, यानी seventy four percent, twenty six percent, fifty one percent और hundred percent. Fifteenth finance commission has recommended how much part of central taxes to state and union territories for 2020-21। पंद्रह वित्त आयोग ने 2020-21 के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को केंद्रीय करों का कितना हिस्सा देने की सिफारिश की है? 42%, 41%, 40% और 39%। फोर्थ देखते हैं, Ethiopia do not share border with which country? Ethiopia किस देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? Kenya, South Sudan, Somalia, Uganda. Aung San Suu Kyi is the leader of which major political party of Myanmar? Aung San Suu Kyi Myanmar की किस प्रमुख राजनीतिक पार्टी की नेता हैं? UDF, LDF, NLD, Myanmar Liberation Front. Prize money given in the Booker Prizes 1 lakh British pound, 50,000 British pound, 60,000 British pound और 70,000 British pound. Who is the author of the book Burnt Sugar? Brandon Taylor, Dan Cook, Douglas Stuart, Avni Doshi. Which is the first oil refinery of Asia? Koyali, Jamnagar, Mathura या Digboi. Which oil refinery is a joint venture between Indian and Omani company? कौन सी तेल रिफाइनरी भारतीय और ओमानी कंपनी के बीच में संयुक्त उद्यम है? भटिंडा, बीना, मथुरा, पारादीप। और लास्ट क्वेश्चन आप देखें, how many oil refineries are operated by Indian Oil Corporation? Indian Oil Corporation द्वारा कितनी तेल रिफाइनरियों का संचालन किया जा रहा है? 9, 10, 11 या 12। इन क्वेश्चंस के आंसर्स को आप अपने कमेंट बॉक्स में दीजिए, जो हमने डिस्कस किया है उसके आधार पर। ये हमारे 17 नवंबर 2020 के Current Affairs थे। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के Current Affairs हम आपको इसी तरह से प्रस्तुत करते रहेंगे। आप इसे अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और साथ-साथ ब्लू आइकॉन बटन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you.